चलिए, अगला श्लोक है, निंदन्तु नीति निपुणाः यदि वा स्तवन्तु लक्ष्मी समाविशतु गच्छतु वा यथेष्टम अद्यैवा मरणमस्तु युगांतरे वा न्यायाप न्यायात पथः प्रविचलन्ति पदम न धीराः। ये श्लोक है। इस श्लोक में आप देखें, विभिन्न पद लोट लकार के प्रयुक्त हुए हैं। परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जा सकता है, अस्मिन् श्लोके लट लकार युक्त पदानि के के सन्ति इति। तब उत्तर क्या होगा? तब आप देखें, लोट लकार की पहचान क्या है। लोट लकार की पहचान है परस्मयी पद में तू ताम अंतु, अह अतम अत आनि आव आम, ये प्रत्यय जिन धातुओं के साथ योग हो वे पद जो है लोट लकार के होते हैं। तो आइए, ऐसे कुछ पद इस श्लोक में है क्या, देखते हैं। पहला शब्द देखते हैं, निंदंतु। यहां पर तू का प्रयोग हुआ है, तू ताम अंतु, तो ये लोट लकार का पद है। इसी तरह से और कौन कौन से पद हैं, तो हम देखते हैं स्तवंतु, यह पद है, और समाविशतु, गच्छतु, मरणमस्तु, अस्तु, ये पद ऐसे पद हैं जो लोट लकार से युक्त पद हैं। तो इस श्लोक के माध्यम से लोट लकार के विभिन्न रूपों का, विभिन्न धातुओं में जो लोट लकार का प्रयोग हुआ है उसका प्रदर्शन इस श्लोक में किया गया है। श्लोक में जो पद आए हैं उनके शब्दार्थ देखते हैं। निंदंतु, निंद धातु है, इसका तात्पर्य होता है निंदा करना, और निंदंतु मतलब निंदा करें। नीति निपुणाः अस्मिन् पदे, अस्मिन् पदस्य समास विग्रहं कुरुत। उत्तर क्या होगा? नित्याम निपुणाः इति नीति निपुणाः, सप्तमी तत्पुरुष समास ये होगा। तो इस तरह से आप नीति निपुणाः इस पद में जो समास है वो बता सकते हैं, समास का विग्रह करके भी आप बता सकते हैं। यदि, यदि क्या है? यदि एक अव्यय पद है। वा, वा का तात्पर्य होता है अथवा, यह भी अव्यय पद है। स्तवन, स्तवंतु, इसका मतलब होता है, देखिए ये बना कैसे है, स्तुति जो शब्द है, आ, स्त स्तवंतु का तात्पर्य होता है प्रशंसा करें। इसी अर्थ में स्तुति शब्द का प्रयोग किया जाता है सामान्य रूप से, आप जानते हैं। लक्ष्मी, लक्ष्मी का मतलब होता है लक्ष्मी या धन, वैभव। समाविशतु, यह जो पद है सम उपसर्ग, आ उपसर्ग, विष धातु, लोट लकार, एक वचन का यह पद है, प्रथम पुरुष। तो यहां पर विष धातु है, सम और आ, ये दो उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। कुछ धातुएं ऐसी होती हैं या कुछ पद ऐसे होते हैं जिनमें एक से अधिक उपसर्ग का भी प्रयोग होता है। तो यहाँ यह उसी तरह का पद है। सम भी उपसर्ग है, सम के बाद आ लगा है और आ जो है, सम और आ ये दोनों उपसर्ग जो है विष धातु के साथ लगा हुआ है। तो ये समाविशतु शब्द जो है ये लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। इसका तात्पर्य होता है समाविशतु मतलब आए, गच्छतु गम धातु लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। गम का मतलब होता है जाना, गम का रूप बनता है आप जानते हैं, गम का गच्छ रूप बनता है। उस फिर गच्छ से लोट लकार में रूप बना है गच्छतु, गच्छतु गच्छताम गच्छन्तु, इस तरह का रूप बनता है। तो इसका तात्पर्य होता है जाए, समाविशतु आए, गच्छतु जाए। वा, वा का मतलब होता है अथवा, यथेष्टम, यथा धन इष्टम। यहां आप देखें, यहां पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। यथा मतलब जैसे, इष्टम मतलब इच्छा के अनुसार, अर्थात इच्छा, इष्टम मतलब इच्छा, यथेष्टम मतलब इच्छा के अनुसार। अद्यैव, अद्य धन एव इति अद्यैव, यहां पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। नहीं, अद्यैव, अद्य धन एव, यहां पर वृद्धि स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। देखते हैं अद्यैव में क्या होता है, अ, अद्य में अ लगा हुआ है और उसके आगे ए आता है और उन दोनों को मिलकर क्या हो जाता है, ऐ हो जाता है, अर्थात मात्रा में वृद्धि हो जाता है। इसलिए यह वृद्धि स्वर संधि का उदाहरण है। और इसका तात्पर्य होता है आज ही, वा अथवा अव्यय पद है। मरणमस्तु, शब्दों को अलग अलग कर दें, मरणम धन अस्तु, ये संयोग कहा जाता है इसको, या इसको आप चाहें तो व्यंजन संधि भी कह सकते हैं। युगांतरे, युग धन अंतरे इति युगांतरे, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है।
तो युग बीत जाने पर या समय निकल जाने पर, यह इसका अर्थ है। वाह वाह का मतलब होता है अथवा न्यायात, न्याय से, पथः पथ से, न्यायात पथ इति न्याय के पथ से या न्याय रूपी पथ से। प्रविचलंती, विचलित हो जाते हैं। यह जो पद है प्रविचलंती, प्र उपसर्ग है, वि उपसर्ग है, चल धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है। तो प्र और वि इन दोनों उपसर्गों का प्रयोग जो है चल धातु के साथ हुआ है और इसका तात्पर्य होता है विचलित होते हैं। पदम, पदम का मतलब होता है पैर या पग, कदम, न मतलब नहीं। धीराह, धीराह का मतलब होता है धैर्यवान या धीरज रखने वाले या संतोषी जन। तो ये श्लोक के शब्दार्थ हो गए। और आइए अब इसके आधार पर इसका अर्थ क्या होगा, श्लोक का अर्थ क्या होगा, यह जानने का प्रयास करते हैं। श्लोक है, निंदन्तु नीति निपुणाः यदि वास्तवन्तु लक्ष्मी समाविशतु, लक्ष्मी समाविशतु गच्छतु वा यथेष्टम अद्यैवा मरणमस्तु युगांतरे वा न्यायात पथः प्रविचलन्ति पदम न धीराः। ये श्लोक है। श्लोक का अर्थ देखते हैं। निंदन्तु नीति निपुणाः, जो नीति निपुण लोग होते हैं वे क्या करें? निंदन्तु, निंदा करें। नीति निपुण लोग चाहे निंदा करें, यदि वास्तवंतु या प्रशंसा करें। अर्थात नीति निपुण लोग या तो किसी व्यक्ति की निंदा करते हैं या प्रशंसा करते हैं। ये पूरा श्लोक जो है इसमें गुण बताया गया, किसका गुण बनाया गया है? गुण बताया गया है। अंतिम पद देख रहे हैं, अंतिम पद जो है श्लोक का आप देख रहे हैं, धीराह, जो धैर्यवान लोग होते हैं, जो बुद्धिमान लोग होते हैं, जो संतोषी जन होते हैं, वे क्या करते हैं? जब नीति निपुण लोग उसकी निंदा करते हैं या प्रशंसा करते हैं, तब की स्थिति में ये आखिरी श्लोक का अंतिम पद जो है, अंतिम चरण, न्यायात पथः प्रविचलन्ति पदम न धीरा, जो धैर्यवान लोग होते हैं किन किन स्थितियों में विचलित नहीं होते हैं, इसकी विशेषताएं बताई गई हैं। तो न्यायात पथः प्रविचलन्ति पदम न धीराः, न्याय के पथ से धैर्यवान लोग जो है अपने निर्णय से या अपने पथ से, अपने मार्ग से विचलित नहीं होते हैं। किन किन स्थितियों में? निंदन्तु नीति निपुणाः यदि वास्तवंतो, नीति निपुण लोग उनकी निंदा करें अथवा प्रशंसा करें। लक्ष्मी समाविशतु गच्छतु वा यथेष्टम, या जो लक्ष्मी है, धन है, वैभव है, वो समाविशतु आए, गच्छतु वा या जाए, यथेष्टम इच्छानुसार। लक्ष्मी के विषय में कहा जाता है, लक्ष्मी का एक पर्याय शब्द है चंचला। लक्ष्मी को चंचला कहा गया है। क्यों कहा गया है? वो इसलिए क्योंकि लक्ष्मी या धन जो है वो एक स्थान पर अधिक देर तक टिकती नहीं है, इसलिए उसका नाम एक चंचला भी है। इसलिए कहा गया है लक्ष्मी समाविशतु गच्छतु वा यथेष्टम, लक्ष्मी जो है आए या अपनी इच्छा अनुसार अन्य स्थान पर चली जाए। ऐसी स्थिति में भी न्यायात पथ प्रविचलंती पदम न धीराः, जो धैर्यवान लोग होते हैं वे न्याय के पथ से विचलित नहीं होते हैं। और अद्यैव वा मरणमस्तु युगांतरे वा, मृत्यु चाहे आज हो या युग बीत जाने पर, अर्थात समय निकल जाने पर या बहुत समय पश्चात, मृत्यु चाहे आज हो या बहुत दिन बाद हो, ऐसी स्थिति में भी न्यायात पथ प्रविचलंती पदम न धीराः, जो न्याय के मार्ग पर चलने वाले लोग हैं, जो न्याय करने वाले लोग हैं, ये लोग अपने मार्ग से अर्थात न्याय के पथ से विचलित नहीं होते हैं। ये श्लोक का भाव है। श्लोक का अर्थ क्या होगा, एक सामान्य शब्दों में हम समझने का प्रयास करते हैं। तो शाब्दिक अर्थ के आधार पर इसका अर्थ देखते हैं। तो अर्थ होगा, नीति निपुण लोग निंदा करें अथवा प्रशंसा करें, लक्ष्मी आए अथवा इच्छानुसार जहां चाहे चली जाए, आज ही मृत्यु हो या बहुत दिनों बाद, परंतु धैर्यशाली जो लोग होते हैं वे उनके कदम न्याय के पथ से कभी विचलित नहीं होते हैं, हटते नहीं हैं, अर्थात वे अपने पथ पर, अपने मार्ग पर, अपने निर्णय पर अडिग रहते हैं। अर्थात उन्हें जो तथ्य के जो तथ्य के अनुसार उन्हें सही लगता है, जो न्यायोचित लगता है, उसी मार्ग का वे अनुसरण करते हैं, उस पथ से वे विचलित नहीं होते हैं। ये श्लोक का अर्थ हुआ। श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे किसी एक वाक्यांश को लिया जाए और उस वाक्यांश का अर्थ पूछा जा सकता है। जैसे वाक्यांश ले लिया गया, न्यायात पथः प्रविचलन्ति पदम न धीराः, अस्मिन् वाक्यस्य अर्थम लिखत, अर्थात इस वाक्य का अर्थ लिखिए, ऐसा कहा जा सकता है। तो उत्तर क्या होगा? तब न्याय धैर्यशाली लोग, धीरज रखने वाले लोग, न्याय के मार्ग पर चलने वाले लोग न्याय के पथ से विचलित नहीं होते हैं, हटते नहीं हैं। यह इसका अर्थ हुआ। इसी पंक्ति से संबंधित दूसरा प्रश्न पूछा जा सकता है, न्यायात पथः प्रविचलन्ति पदम न धीराः, अस्मिन् वाक्ये कर्तृपदम किम, अर्थात इस वाक्य का कर्ता पद कौन सा है? तब आप देखेंगे तो कर्ता पद क्या है? जैसे प्रविचलंती यह रूप आया है, किसके अनुसार से इसका रूप बना है? बहुवचन का रूप है, तो बहुवचन वाला कौन सा पद है? तो हम देखते हैं यहां पर धीराह, यह कर्ता पद है, क्योंकि कर्ता के अनुसार क्रिया का रूप होता है। प्रविचलंती ये क्रिया रूप है जो बहुवचन में है, ये किसके अनुसार से हुआ? धीराह, इस पद के अनुसार। तो इसलिए धीराह क्या है? यहाँ कर्ता पद है। तो अस्मिन् वाक्ये धीराह इति कर्तृपदम अस्ति, ऐसा उत्तर आप लिखेंगे। ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है। दूसरा प्रश्न, न्यायात पथः प्रविचलन्ति पदम न धीराः, अस्मिन् वाक्ये प्रयुक्त क्रियापदम लिखत, अर्थात इस वाक्य में जो क्रियापद प्रयुक्त हुआ है उसको आप लिखिए, ऐसा कहा गया। तब क्रियापद क्या है? हाँ बिल्कुल सही है। तो यहां हम देखते हैं क्रियापद है प्रविचलन्ति। तो न्यायात पथः प्रविचलन्ति पदम न धीराः, अस्मिन् वाक्ये क्रियापदम अस्ति प्रविचलन्ति। हो गया उत्तर, बस यही करना है आपको। ऐसा ही पूछा जा सकता है आपको, मार्गात इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् वाक्ये किम पदम प्रयुक्तम, तब उत्तर क्या होगा? मार्ग से, इस अर्थ में इस श्लोक में कौन सा पद पद जो है प्रयुक्त हुआ है? तो यहां हम देखते हैं पथः, इस शब्द का प्रयोग हुआ है। पथः जो शब्द है ये पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति दोनों में इसका रूप बनता है। पथिन इसका मूल शब्द है, पंचमी विभक्ति में इसका रूप होता है पथः पथिभ्याम पथिभ्यः। तो मार्गात इस पद के पर्याय के रूप में यहां पर प्रयुक्त हुआ है पथः। ऐसे ही विपर्यय पूछा जा सकता है, विलोम पूछा जा सकता है। जैसे अशांताः इति पदस्य अस्मिन् श्लोके किम पदम विपर्यय पदरूपेण प्रयुक्तमस्ति, अर्थात अशांताः इस अर्थ में इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो आप पूरा श्लोक देखें।
तो इसका उत्तर मिलेगा आपको। इसका उत्तर होगा धीराह। अशांताह मतलब जो असंतुष्ट लोग होते हैं वे, और धीराह जो धैर्यवान होते हैं, जो संतुष्ट होते हैं। तो अशांताह इसका विपर्य पद इस श्लोक में जो प्रयुक्त पद है वह पद है धीराह। तो इस तरह से आप जब श्लोक को भली भांति समझ जाएं तब इसके अर्थ भी आप बता सकते हैं। जो शब्द हैं उनके अर्थ पूछे जाएं वो बता सकते हैं। जो शब्द रूप या धातु रूप जो प्रयुक्त हुए हैं उनके विषय में कहा जाए तो इन चीज़ों को भी आप भली भांति स्पष्ट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है अपठद योखिलाः विद्याः कलाः सर्वाः अशिक्षत अजानात सकलम वैद्यम स वै योग्यतमो नरः। ये श्लोक है। इस श्लोक में आप देखें तो विभिन्न पद जो हैं लंग लकार क्रियाकारक कौतूहलम में आप देख कुतूहलम में देखते हैं क्रियाकारक कुतूहलम इस पाठ में यह जो श्लोक आया है यह जो लंग लकार को बोधित करने वाला है, अर्थात इस श्लोक में अधिकांश पद जो हैं लंग लकार से युक्त हैं। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है इस श्लोक में कौन कौन से पद हैं जो लंग लकार से युक्त हैं। तो आइए लंग लकार से युक्त पदों की पहले पहचान करते हैं। तो हम देखते हैं अपठत पहला ही शब्द आया है, यह कैसा है? यह लंग लकार का है। इसी तरह से अशिक्षत यह पद, अजानात ये पद कैसे हैं? ये सभी लंग लकार से युक्त पद हैं। आइए इसके पश्चात हम इसके जो शब्द हैं, विभिन्न शब्द जो हैं उनको देखते हैं। अपठत यह शब्द कैसे बना है? पठ धातु है, लट लकार है, प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है और इसका तात्पर्य है होता है आ, लंग लकार अर्थात था थे थी भूतकाल। तो अपठत मतलब पढ़ लिया या पढ़ लिया था, दोनों अर्थ होगा। साथ ही साथ यहां हम देखते हैं अपठद यो खिलाह ये लिखा है, इसको आपको संधि विच्छेद करने के लिए भी पूछा जा सकता है। तो जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो जो अपठद लिखा है ये अपठत हो जाएगा। अपठत धन यह धन अखिलाह, इस तरह से दो संधियां यहां पर हो जाएंगी। पहले अपठत धन यह कह रहे हैं तो इतने में क्या हुआ, यहां पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। इसी तरह से यह धन अखिलाह कहते हैं, यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। तो अपठत पढ़ लिया या पढ़ लिया था, यह मतलब जो, अखिलाह, अखिलाह मतलब संपूर्ण, विद्याह विद्याओं को, कलाह कलाओं को। देखिए विद्या और कला इन दोनों का क्या है, ये, ये बहुवचन का रूप है।
सर्वाह सभी प्रकार के, अशिक्षत शिक्ष मूल धातु है, लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है सीख लिया। अजानात यह भी लंग लकार का प्रयोग है और इसका तात्पर्य होता है ज्ञात कर लिया है या जान लिया है। सकलम सभी, वैद्यम विद धातु यत प्रत्यय और इसका तात्पर्य होता है जानने योग्य। स वै, यहां पर भी संधि है, सह धन वै इति स वै, यहां विसर्ग संधि का प्रयोग है। तो स मतलब वह, वै मतलब वै का तात्पर्य होता है ही, योग्यतमो अर्थात योग्यतम, नरः मनुष्य। तो इस तरह से ये श्लोक में जो प्रयुक्त पद हैं उनके शब्दार्थ हुए। श्लोक का अर्थ क्या होगा देखते हैं। अपठद योखिलाः विद्याः कलाः सर्वाः अशिक्षत अजानात सकलम वैद्यम स वै योग्यतमो नरः। श्लोक का अर्थ होगा अपठद योखिलाः, देखिए योग्यतम नर कौन है, इसकी विशेषता नर की अर्थात जो श्रेष्ठ मनुष्य है, योग्यतम नर इति अर्थात श्रेष्ठ नर अर्थात जो अच्छा मनुष्य है, उस मनुष्य की क्या क्या विशेषताएं हैं वो इस श्लोक में बताया गया है। तो उसकी विशेषताएं हैं, अपठद योखिलाः, जिसने समस्त विद्याओं को पढ़ लिया है, जिसने समस्त विद्याओं को, अखिल मतलब समस्त, संपूर्ण, जिसने समस्त विद्याओं को पढ़ लिया है। कलाह सर्वाह अशिक्षत, और सभी प्रकार के कला को वह सीख लिया है, जान लिया है। अजानात सकलम वैद्यम, और जानने योग्य समस्त बातों को जान लिया है, ज्ञात कर लिया है। स वै योग्यतमो नरः, वह ही श्रेष्ठ मनुष्य है, वह ही सबसे अच्छा मनुष्य है। ये श्लोक का तात्पर्य हुआ। तो श्लोक का शाब्दिक अर्थ आपको समझ में आया होगा। एक बार पुनः, अपठद योखिलाह विद्याह कलाह सर्वाह अशिक्षत, जिसने समस्त विद्या को पढ़ लिया है और समस्त कलाओं को सीख लिया है। अजानात सकलम वैद्यम, तथा जिसने जानने योग्य सभी बातों को जान लिया है। स वै योग्यतमो नरः, वह ही सबसे योग्य मनुष्य है अर्थात श्रेष्ठ मनुष्य है। यह श्लोक का अर्थ हुआ। आइए आगे बढ़ते हैं।
अगला श्लोक है, दृष्टिपूतम न्यसेत पादम वस्त्रपूतम जलम पिबेत सत्यपूतम वदेत वाचम सत्यपूतम वदेत वाचम मनः पूतम समाचरेत। ये श्लोक है। अब इस श्लोक में आप देखें तो विधि लिंग से संबंधित बहुत से पद प्रयुक्त हुए हैं। परीक्षाओं में पूछा जा सकता है कि इस श्लोक में विधि लिंग से संबंधित कौन-कौन से पद हैं, इनका चयन कीजिए। तो आइए उन पदों की पहले पहचान करते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ न्यसेत, एत एताम एयु, ये प्रत्यय विधिलिंग में लगते हैं। तो न्यसेत यह विधिलिंग का पद है। इसी तरह से पिबेत, वदेत, समाचरेत, ये पद जो है विधिलिंग के पद हैं, अर्थात विधिलिंग का रूप यहाँ प्रयुक्त हुआ है। आइए शब्दार्थ देखते हैं। दृष्टिपूतम, दृष्टि मतलब देखकर, तो दृष्टिपूतम अर्थात पूतम मतलब अच्छी तरह, अच्छी तरह देखकर। न्यसेत, न्यसेत मतलब रखना चाहिए। पादम, पादम मतलब होता है पग या पैर, कदम। वस्त्रपूतम, वस्त्रेण पूतम इति वस्त्रपूतम, तृतीय समास, तृतीय तत्पुरुष समास का यहाँ प्रयोग हुआ है। तो वस्त्र से पूतम, पूतम का मतलब होता है पवित्र या छाना हुआ। जलम मतलब जल, पानी। पिबेत पीना चाहिए, पिब धातु है, पा धातु है, पा का पिब रूप बनता है। और विधिलिंग प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है पिबेत मतलब पीना चाहिए। सत्यपूतम अर्थात सत्य से शुद्ध, सत्येन पूतम इति सत्यपूतम, तृतीय तत्पुरुष समास। इसी तरह से दृष्टिपूतम, ये भी यहाँ भी आपको तृतीय तत्पुरुष समास मिलेगा। तो इस तरह से कभी श्लोक में जो प्रयुक्त पद होते हैं उनका समास विग्रह करने के लिए भी कहा जा सकता है। इन सबको हमको अभ्यास करने की आवश्यकता है, जानने की आवश्यकता है। तो दृश्य सत्यपूतम वदेत वाचम, और सत्य से शुद्ध वाचम, वाचम मतलब होता है वाणी, वदेत बोलना चाहिए, वद धातु है, विधिलिंग, विधिलिंग लकार का प्रयोग हुआ है, प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है और इसका तात्पर्य होता है बोलना चाहिए। मनः पूतम समाचरेत, और मन से पवित्र या भली भांति समाचरित, यह जो शब्द है समाचरित, सम उपसर्ग है, आ उपसर्ग है, चर धातु है, विधिलिंग लकार है, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है व्यवहार करना चाहिए।
भली भांति व्यवहार करना चाहिए। तो ये श्लोक के शब्दार्थ हुए। आइए इसका अर्थ जानने का प्रयास करते हैं। दृष्टिपूतम न्यसेत पादम, अर्थात भली भांति देखकर कदम रखना चाहिए। अर्थात जिस मार्ग पर हम चल रहे हैं उस मार्ग को हमें भली भांति देखना चाहिए। वो मार्ग ठीक तो है, गलत रास्ता तो नहीं है, इसके हमें पहले परख करनी चाहिए। सामान्य रूप से जब हम किसी रास्ते पर चलते हैं तब देखते हैं ना, रास्ता सही है, उसमें कंकड़ पत्थर तो नहीं है, कांटे तो नहीं है, सामने कोई गड्ढा तो नहीं है, इन चीज़ों को पहले देख लेते हैं, उसके पश्चात ही हम अपना कदम आगे बढ़ाते हैं। तो इसी तरह से जीवन में भी हम यदि किसी मार्ग पर चल रहे हैं तो उस मार्ग को हमें भली भांति पहले परख लेना चाहिए। उस मार्ग पर चलने का क्या परिणाम होगा इनको हमें जान लेना चाहिए, फिर हमें कदम आगे बढ़ाना चाहिए। इसलिए कहा गया है दृष्टिपूतम न्यसेत पादम, भली भांति देखकर अपना चरण आगे बढ़ाना चाहिए, पैर आगे बढ़ाना चाहिए, कदम रखना चाहिए उस रास्ते पर। वस्त्रपूतम जलम पिबेत, और जिस तरह से हम जल ग्रहण करते हैं तो जल ग्रहण करने से पहले जल को छान लेना चाहिए, अर्थात जल को परख लेना चाहिए, वास्तव में पेय है कि नहीं, पीने योग्य तो है कि नहीं। कई बार ऐसा होता है कि जब हम घरों घरों में रहते हैं, रात्रि का समय होता है और हमें जल पीना होता है, तो ऐसा नहीं कि आप जिस बर्तन में जल रखा हुआ है वो तो आपको पता होता है, आप वहाँ जाएं और सीधा गिलास या दूसरे पात्र से जल निकालें और सीधे पी लें। हो सकता है जिस गिलास से आप निकाल रहे हो उसमें कुछ यदि चींटी हो जिसको आप अंधेरे में नहीं देख पाए, तो इसलिए ये कहा गया कि वस्त्रपूतम जलम पिबेत, वस्त्र से छान कर हमें जल पीना चाहिए, अर्थात जल पवित्र हो, जल शुद्ध हो, ऐसा जल हमें पीना चाहिए। सत्यपूतम वदेत वाचम, और हम जिस वाणी का प्रयोग करते हैं, ध्यान दीजिएगा, वाणी में सत्यता होनी चाहिए। यदि हम सत्य बोलेंगे तब लोग हम पर विश्वास करेंगे, यदि हम सत्य वचन नहीं कहेंगे, मिथ्या भाषण करेंगे, तब लोग हम पर विश्वास करेंगे क्या? नहीं। इसलिए कहा गया सत्यपूतम वदेत वाचम, अर्थात सत्य से शुद्ध वाणी हमें बोलनी चाहिए। मनः पूतम समाचरेत, और हम जो व्यवहार करते हैं, लोगों के साथ व्यवहार करते हैं, वो कैसा होना चाहिए? ये जो है अच्छा आचरण हमें करना चाहिए, बुरा आचरण नहीं करना चाहिए, बुरा व्यवहार किसी के साथ नहीं करना चाहिए। हम मानव हैं तो मानवता के धर्म का हमें पालन करना चाहिए।
तो दृष्टिपूतम न्यसेत पादम, अच्छी तरह देखकर कदम रखना चाहिए। वस्त्रपूतम जलम पिबेत, वस्त्र से पवित्र या छना हुआ जल पीना चाहिए। सत्यपूतम वदेत वाचम, सत्य से शुद्ध वाणी बोलनी चाहिए। मनः पूतम समाचरेत, और पवित्र मन से आचरण करना चाहिए, व्यवहार करना चाहिए। प्यारे बच्चों, ये जो श्लोक है, इस श्लोक पर आधारित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जैसे न्यसेत, इस पद में कौन सी संधि है? तो न्यसेत यह जो पद है, नि अस धातु है और इसमें नि उपसर्ग का योग हुआ है, तो नि धन असेत अस और विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। ये आप न्यसेत इस पद को इस तरह से आप बता सकते हैं, न्यसेत इति पदम परिज्ञाय लिखत, इस पद को जानकर लिखिए। तो इस पद को आप कैसे जानेंगे, कैसे पहचानेंगे, कैसे बनाइए? तो नि उपसर्ग है, अस धातु है, विधिलिंग लकार का प्रयोग हुआ है, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है रखना चाहिए। इतनी जानकारी आप रखेंगे तब निश्चित रूप से इस प्रश्न का आप उत्तर दे सकते हैं। वस्त्रपूतम वदेत वाचम, ये वाक्य है, इस वाक्य का आपको अर्थ लिखने के लिए कहा जा सकता है। तो जब पूरा श्लोक का अर्थ आप समझ गए हैं तब निश्चित रूप से इसका भी अर्थ दे पाएंगे। क्या होगा इसका अर्थ? हाँ, बिल्कुल सही, इसका अर्थ होता है सत्य से शुद्ध वाणी से हमें बोलना चाहिए। ये जो वाक्य आया है सत्यपूतम वदेत वाचम, अस्मिन वाक्ये क्रियापदम किम प्रयुक्तम, ऐसा प्रश्न पूछ दिया, क्रिया पूछ दिया गया, तो क्रिया क्या होगा? तो आप क्रिया देख रहे हैं, वदेत वद धातु है, विधिलिंग लकार, प्रथम पुरुष एक वचन के रूप है, तो ये क्या हुआ? ये क्रियापद है। इसी तरह से प्रश्न पूछा जा सकता है, भासेत इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन वाक्ये किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात भासेत यह जो पद है इसके पर्याय के रूप में इस पद में कौन सा, इस वाक्य में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तब उत्तर क्या होगा? बोलने के अर्थ में कौन सा, भास मतलब होता है बोलना, इस अर्थ में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है ये आपको देखना है, पहचानना है, फिर उत्तर लिखना है। क्या होगा? हाँ, बिल्कुल सही। तो यहां पर हम देखते हैं यह जो वाक्यांश है सत्यपूतम वदेत वाचम, इसमें भासेत के पर्याय के रूप में प्रयुक्त जो पद है वह है वदेत, ऐसा आप लिख दीजिए, हो गया उत्तर आपका। इसी तरह से आपको एक प्रश्न पूछा जा सकता है, ये जो पूरा श्लोक है इससे संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है, हस्तम इति पदस्य विपर्यय पदम श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? अर्थात हस्तम मतलब हाथ, हाथ के विलोम अर्थ में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो हाथ का विलोम क्या होता है? हाथ का विलोम होता है पद। पद को का पर्याय कौन कौन सा है? पद मतलब पग भी होता है, चरण भी होता है, पाद भी होता है। तो ऐसा कोई पद इसमें प्रयुक्त हुआ है क्या श्लोक में? देखिए, हाँ हुआ है। कौन सा है? पादम। हाँ बिल्कुल सही है। तो यही इसका उत्तर है। तो अस्मिन् श्लोके हस्तम इति पदस्य विपर्यय पदम प्रयुक्तम अस्ति पादम। तो इस तरह से आप विभिन्न श्लोक को जब आप समझ जाते हैं तो उसके अर्थ भी बता सकते हैं। शब्द में जो श्लोक में जो शब्द प्रयुक्त हुए हैं उनका अर्थ बता सकते हैं। शब्द रूपों को पहचान कर आप बता सकते हैं। तो और साथ ही उससे संबंधित जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाते हैं इनका भी अर्थ आप बता सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है, हमारा अगला श्लोक है रात्रिर्गमिष्यति भविष्यति सुप्रभातम भास्वानुदेष्यति हसिष्यति पंकजश्री इत्थं विचिन्तयति कोशगते द्विरेफे हा हंत हंत नलिनीम गज्जोज्जहार। ये हमारा श्लोक है। इस श्लोक में लिट लकार का बहुत अधिक प्रयोग हुआ है। लिट लकार अर्थात भविष्यतकाल। आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है, इस श्लोक में लिट लकार से संबंधित कौन-कौन से पद हैं उनका चयन कीजिए। तो आइए उन पदों को पहले देखते हैं। तो आप जानते हैं लिट लकार का जो प्रत्यय है परस्मै पद में इष्यति इष्यतः इष्यन्ति, ये प्रथम पुरुष का प्रत्यय है। इसी तरह से और भी मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष के भी प्रत्यय हैं, उनके विषय में आप जानते हैं। तो आइए हम इन पदों के आधार पर इष्यति इष्यतः इष्यन्ति ये जो प्रत्यय है इसके आधार पर इन प्रत्ययों से युक्त कुछ पदों का निर्माण यहाँ हुआ है क्या? यदि हुआ है तो निश्चित रूप से वे लिट लकार के पद हैं। तो वे पद दिखते हैं हमें पहले ही। गमिष्यति, गम धातु है, लिट लकार भविष्यतकाल, प्रथम पुरुष एक वचन का ही रूप है और इसका तात्पर्य होता है जाएगा। इसी तरह से भविष्यति भू धातु है, भू का रूप बनता है भाव, इसका तात्पर्य होता है होना। लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है होता होगा। और इसी तरह से हम आगे देखते हैं उदेश्यति, उदेश्यति यह शब्द बना है, उत उपसर्ग है और इण धातु है, लिट लकार प्रथम पुरुष का यह रूप है। इसका तात्पर्य होता है उदय होगा या उदित होगा। हसिष्यति, हस मूल धातु है, लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है और इसका तात्पर्य होता है हंसेगा। वी तो ये पद जो हैं, अभी जितने पद आए हैं ये सभी पद लिट लकार के पद हैं। आइए श्लोक में जो कठिन शब्द हैं उनके अर्थ देखते हैं। पहला श्लोक शब्द देखते हैं, रात्रिर्गमिष्यति। यह जो शब्द है दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, यहाँ संधि हुआ है, रात्रि धन गमिष्यति इति रात्रिर्गमिष्यति। शब्दों को अलग कर दीजिए, रात्रि धन गमिष्यति, विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। रात्रि का मतलब होता है रात, गमिष्यति का मतलब होता है जाएगा। भविष्य भविष्यति का तात्पर्य भी मैंने बताया होगा। सुप्रभातम मतलब सुबह, कैसा सुबह, कैसा प्रभात, सुंदर प्रभात, अर्थात प्रभात का समय आप जानते हैं बहुत मनोरम होता है। भास्वानुदेश्यति, यह जो शब्द है यहां भी संधि है, संधि को अलग कर दीजिए, भास्वान धन उदेश्यति, व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है यहां पर। इसी तरह से भास्वान का मतलब होता है सूर्य और उदेश्यति का मतलब उदित होगा। हसिष्यति हंसेगा। पंकज, पंकज का तात्पर्य होता है कमल, इसको जलज भी कहते हैं। और श्री का मतलब होता है सौंदर्य, पंकज श्री अर्थात कमल का सौंदर्य। इत्थम, इत्थम का तात्पर्य होता है इस प्रकार। विचिंतयति, वि उपसर्ग है, चिंत धातु है और लट लकार प्रथम पुरुष का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है विचार करते हुए या विचार करता है। विचिंतयति विचार करता है। कोषगते, कोषगते मतलब कोष में बंद, जैसे कमल का फूल आप देखें, कमल का फूल खिला हुआ ऐसा दिखता है, लेकिन जब यह रात्रि में बंद हो जाता है तभी क्या हो गया, यह एक कोष बन जाता है। तो इसे कहा गया है कोषगते, अर्थात कोष में गए हुए, अर्थात उस कमल का जो फूल खिला हुआ था वो जब बंद होता है उसमें गया हुआ। द्विरेफे, द्विरेफ कहते हैं अली या भौरा को, या भ्रमर कहा जाता है इसे। हा हंत हंत, हाय दुख है दुख है, हंत मतलब दुख। नलिनीम अर्थात कमलिनी को। गज उज्जहार, यह शब्द बनता है कैसे? गज, गज मतलब होता है हानि, गज मतलब हाथी। उज्जहार, ये शब्द कैसे बना? ये शब्द बनता है उत उपसर्ग है, ह्री धातु है और ये लीट लकार का रूप है। अभी जो हम पांच जो लकार पढ़ते हैं इनसे भिन्न जो एक माने वैसे तो लकार जो है दस होते हैं, उनमें से एक भेद का यहाँ प्रयोग हुआ है। जो पांच हम पढ़ते हैं उसके अतिरिक्त जो एक लकार है उसका नाम है लीट लकार। तो लीट लकार का यहाँ प्रयोग हुआ है और ये भूतकाल के अर्थ में प्रयुक्त होता है। तो उत उपसर्ग है, ह्री धातु है, लिट लकार है, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। क्या? उज्जहार। और इसका तात्पर्य होता है उखाड़ दिया। तो ये श्लोक में जो पद आए हैं इनका शब्दार्थ हमने देखा। आइए अब इसके आधार पर श्लोक का अर्थ क्या हो सकता है इस पर विचार करते हैं। रात्रिर्गमिष्यति अर्थात रात्रि जाएगी, अर्थात रात्रि व्यतीत हो जाएगी, रात्रि बीत जाएगी। भविष्यति सुप्रभातम, और सुप्रभात होगा, सुंदर प्रभात होगा, मनोहर प्रभात होगा। भास्वानुदेश्यति, और कमल सूर्य जो है क्या होगा? ये उदित होगा। भास्वान उदेश्यति, सूर्य उदित होगा। हसिष्यति पंकज श्री, और जब सुबह होगा, सूर्योदय हो जाएगा, तब पंकज श्री अर्थात पंकज का अर्थात को कमल का जो सौंदर्य है वो कैसा होगा? वो हसिष्यति अर्थात हंसेगा, अर्थात खिलेगा। अर्थात कमल का जो स्वरूप अभी बंद है रात्रिकालीन रात में, वो जैसे ही प्रभात होगा, सूर्य का उदय होगा, तब वो कमल जो है पुनः अपने सौंदर्य को प्राप्त करेगा। तो जब कमल इस तरह से खिल जाएगा, इत्थम विचार्यति, इस प्रकार विचार्यति, इत्थम इस प्रकार विचिंतयति विचार करते हुए, विचार करता है। इत्थम इस प्रकार विचिंतयति विचार करता है कौन? कोष गते, उस कोष में बंद, कमल का फूल जो अभी बंद था उसमें जो बंद है कौन? द्विरेफ, वो भंवरा जो उस कमल का फूल जो खिला हुआ था उसका रस लेने के लिए अर्थात रस पीने के लिए, रस पान करने के लिए वह कमल के फूल पर बैठा रहा और रस पान करता रहा, रस पान करता रहा। सूर्यास्त हुआ और कमल की जो पंखुड़ियां हैं खिली हुई थी वो धीरे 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 करके बंद हुई और वो भंवरा वहीं रस पीने में मग्न था, उसको समय का भान नहीं हुआ और कमल जो है पूरी तरह से बंद हो गया। इसी को कहा गया है कोष।
कोष गते तो इस कोष में बंद उस भंवरे, वह भंवरा जो है सोचता है, क्या सोचता, अब तो बंद हो गया, अब रात्रि हो गई, अब वहां से जब रसपान कर लिया और बाहर निकलना चाहता है, लेकिन अब बाहर जाने का रास्ता नहीं है। तब की स्थिति में वह भंवरा सोचता है, क्या सोचता है? रात्रिर्गमिष्यति, रात्रि व्यतीत होगी, भविष्यति सुप्रभातम, और सुबह होगा, भास्वानुदेश्यति, सूर्य का उदय होगा, हसिष्यति पंकज श्री, और यह कमल जो अभी बंद है ये अपने पुनः सौंदर्य को प्राप्त करेगा, अर्थात विकसित होगा, अपने सौंदर्य को प्राप्त करता हुआ यह विकसित होगा। इत्थिम इत्थम विचिंतयति, इस प्रकार विचार करता है कौन? उस कोष में बंद भंवरा। ये बढ़िया ऐसा विचार कर रहा था, ऐसा सोच रहा था वह। तभी वह देखता है, क्या देखता है? उस तालाब में, जिस तालाब में वो कमल के फूल खिला हुआ था, जिसमें वह रसपान कर रहा था, वहां सूर्योदय होने से पहले एक हाथी आया और उस कमलनी को अपने सूंड में लपेट कर क्या कर दिया? उखाड़ दिया। और इसलिए वो कमलनी जो है खिल नहीं पाई। तब के लिए यह पंक्ति लिखा है। अभी तक तो भंवरा वह सोच रहा था जो कोष में बंद है कि सुबह होगा, कमल अपने सौंदर्य को खिलता हुआ प्राप्त करेगा और मैं फिर बाहर निकल आऊंगा। लेकिन ऐसा होने से पहले हाथी ने उस कमल को उखाड़कर फेंक दिया। तब लिखता है ये पंक्ति, हा हंत हंत नलिनीम गजोज्जहार, हाय बड़ा दुख हुआ, हाय दुख है कि उस कमलनी को ही गज उज्जहार हाथी ने उखाड़ दिया। इस तरह से उस कमल में बंद भंवरा की जो जीवन लीला है वो वहीं समाप्त हो जाती है। तो इस तरह से यह हमारा श्लोक है और इस श्लोक का अर्थ क्या होगा ये भाव मैंने बताया। श्लोक का शाब्दिक अर्थ क्या होगा आइए देखते हैं। श्लोक है, रात्रिर्गमिष्यति भविष्यति सुप्रभातम भास्वानुदेश्यति हसिष्यति पंकज श्री इत्थम विचिंतयति कोशगते द्विरेफे हा हंत हंत नलिनीम गज उज्जहार। रात्रिर्गमिष्यति रात बीतेगी, भविष्यति सुप्रभातम सुंदर प्रभात होगा, भास्वानुदेश्यति सूर्य उदित होगा, हसिष्यति पंकज श्री और कमल जो है अपने पूरे सौंदर्य के साथ विकसित होगा। इत्थम विचिंतयति कोष गते द्विरेफे, और इस प्रकार से जब वो हो जाएगा तब मैं उस कोष में जो बंद है कमल भंवरा वो कमल जैसे खिलेगा तो मैं वहां से बाहर निकल जाऊंगा। इत्थम इस प्रकार कमल दलों कोष गते कमल दलों के बीच फंसा हुआ या बंद भ्रमर द्विरेफ, भ्रमर जो है, भंवरा जो है, वो क्या करता है? विचिंत्यति, विचार करता है। हा हंत हंत, हाय, दुख है कि उस कमलनी को, कौन सी कमलनी को? जिसमें वो भंवरा बंद था। हा हंत नलिनीम, नलिनी को, कमलनी को गज उज्जहार हाथी ने उखाड़ फेंक दिया। तो इस तरह से ये हमारा यह श्लोक है। श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे प्रश्न पूछा जा सकता है, चंद्रमसः इस पद का विलोम पद इस श्लोक में कौन सा प्रयुक्त हुआ है? तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर है, जैसे सूर्य का विलोम क्या होता है? चंद्रमा। और यहाँ क्या पूछा गया है? चंद्रमसः अर्थात चंद्रमा। चंद्रमा का विलोम क्या है? तब उत्तर लिखेंगे भास्वान। इसी तरह प्रश्न पूछा जा सकता है, भ्रमरः इति पदस्य अस्मिन् श्लोके किम पर्याय पदम प्रयुक्तम? तो भ्रमरः, भंवरा, इस अर्थ में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? हाँ बिल्कुल सही, द्विरेफे इसका प्रयोग हुआ है। तो आप उत्तर लिख सकते हैं, भ्रमरः इति पदस्य पर्याय पदम श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति द्विरेफे। ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे कि कमलम, कमलम इति पदस्य पर्याय पदम श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? तो कमल के अर्थ में कौन सा है? तो कमल के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है पंकज। तो आप लिख सकते हैं कि पंकज इति पदम कमल इति पदस्य पर्याय पदम अस्ति, अर्थात पंकज जो है कमल के पर्याय के रूप में श्लोक में प्रयुक्त हुआ है।